दोस्तों, हालांकि अपने देश में बहुत सारी प्राइवेट Universities हैं, गवर्नमेंट Universities भी हैं, बट साथ साथ में ही प्राइवेट कॉलेजेस भी बहुत सारे चलते हैं अपने देश में। और यही साथ साथ ही बहुत सारी प्राइवेट Universities ऐसी हरकतें कर देती हैं जिसकी वजह से उनके ऊपर एक्शन किए जाते हैं। एक्शन के साथ साथ काफी सारे स्टूडेंट्स का जो भविष्य है वो अंधकार में चला जाता है। ऐसे ही अभी रिसेंट में उनतीस तारीख को ही जो अपडेट आया था, जो न्यूज में भी आपने देखा होगा कि लगभग तीन सौ पांच शिक्षण संस्थानों के साथ साथ सात प्राइवेट UNIVERSITY को भी Ban किया गया। Ban किया गया इसलिए नहीं कि वो UNIVERSITY अब चल ही नहीं सकती, एडमिशंस ले नहीं सकती। Ban किया गया कि अब वो स्कॉलरशिप पर काम नहीं कर सकते। उसके ऊपर हालांकि हम आगे भी काफी सारे अपडेट लेकर आएंगे, पर आज मैं बताऊंगा आपको कौन सी वो सात Universities है और कौन से वो संस्थान है जिन पर यह एक्शन किया गया है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं UNIVERSITY INDIA। हालांकि बहुत सारी Universities पर टाइम टू टाइम अक्सर एक्शन होते हैं। कभी यूजीसी एक्शन करता है, कभी स्टेट गवर्नमेंट एक्शन करती है, तो कभी-कभी जो एजुकेशन मिनिस्ट्री है वो भी एक्शन करती है, मतलब कि हायर एजुकेशन। अभी रिसेंट में मतलब कि उनतीस तारीख को ही जो एक अपडेट आया जिसमें यह बताया गया कि लगभग तीन सौ पांच शिक्षण संस्थान के साथ साथ सात प्राइवेट Universities के भी नाम आए, जो लोग की स्कॉलरशिप जो मिलता है, छात्रवृत्ति जो मिलती है, उसमें स्कैम चल रहा था इन Universities में। कौन सी है वो सात Universities, पहले उसका नाम जान लीजिए, बट उससे पहले एक क्लिप आप जरूर देख लीजिए।
एजुकेशन माफियाओं पर भजनलाल सरकार का बड़ा एक्शन। देखिए, स्कॉलरशिप के नाम पर करोड़ों की लूट मचाने पर एक्शन हुआ है। सात निजी Universities के साथ 305 शिक्षण संस्थाएं ब्लैकलिस्टेड हैं।
जो दोस्तों बोला जा रहा है कि टोटल सात प्राइवेट Universities हैं, जैसे कि अजमेर की bhagwantuniversity है, जयपुर की nirwan university है, साथ में ही UNIVERSITY Jhunjhunu में चलती है श्रीधर, साथ में shyam university भी चलती है, झुंझुनू में ही है Singhania university, अलवर की है sunrise university. और इन Universities को, इन सात Universities को गवर्नमेंट ने डीबार कर दिया है, मतलब कि वो भी स्कॉलरशिप पर कम से कम छात्रवृत्ति के नाम पर जो पैसा लेते हैं Universities से वो पैसा ले नहीं पाएंगे। ये सात वो Universities हैं। इन सात UNIVERSITY में हालांकि बाकी कोर्सेज में आप एडमिशन ले सकते हैं, ऐसा कुछ अभी तक अपडेट नहीं आया है, पर इस तरह की घटनाएं जो Universities में होती हैं, इस तरह के स्कैम्स जो सामने अक्सर आते हैं दोस्तों, हालांकि देखा जाए तो ये चिंताजनक है। ऐसे में स्टूडेंट हमेशा कंफ्यूज रहते हैं कि हम इन Universities में एडमिशन ले या नहीं, क्योंकि प्राइवेट Universities वैसे ही काफी बदनाम है। हमने बहुत सारी अब तक वीडियोस बनाई है प्राइवेट Universities पर, यह भी आपको बताया किस तरह से गलत तरीके से ये लोग डॉक्यूमेंट्स आपको देते हैं। कई बार हमने आपको यह भी बताया किस तरह से कुछ गवर्नमेंट Universities भी हैं जिसमें अंदर झोल चल रहा है। ऐसी कई सारी वीडियोस अब तक आपके लिए हम लोग लेकर आए हैं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों, परिजन, परिवार तक शेयर करें ताकि वो भी अपने आप को अपडेट रख सकें और साथ ही किसी भी तरह के स्कैम में वो भी ना फंस जाएं। दोस्तों अच्छा लगा हो आज का वीडियो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा bell icon जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की जो हम एजुकेशनल वीडियोस आपके लेकर आते हैं वो आप तक पहुंच सके सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद हमारे इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए।